हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको 25 नवंबर 2020 की नवी कक्षा की गणित विषय की जो worksheet है हमारे पास 60 नंबर की वृत्त, और इसका हम बात करेंगे पांचवें भाग की, ठीक है। तो इस worksheet में हम क्या करने वाले हैं, चक्रीय चतुर्भुज को समझने वाले हैं। चक्रीय चतुर्भुज क्या होता है बच्चों, देखिए ये आपके पास एक आकृति है, इसमें एक वृत्त बना हुआ है और इस वृत्त के अंदर एक चतुर्भुज भी बना हुआ है। अब देखो चतुर्भुज तो आपके पास इस आकृति में भी बना हुआ है, लेकिन यहाँ पर पॉइंट आपके पास क्या है कि जो भी चतुर्भुज के चारों बिंदु हैं वो क्या है, वृत्त पर स्थित है यहाँ पे, ठीक है। तो जब आपके चतुर्भुज के चारों बिंदु वृत्त पर स्थित होते हैं तो इस प्रकार का चतुर्भुज आपके पास चक्रीय चतुर्भुज होता है। और चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने के जो कोण होते हैं, जैसे कि ये कोण ए है, इसका जो सी कोण के साथ अगर हम इनका पेयर लेते हैं, यानी कि अगर हम इन दोनों कोणों को जोड़ते हैं तो इनका योग 180 डिग्री के बराबर आता है, ठीक है। और इसी प्रकार ये वाले आमने सामने के कोण, कोण बी और कोण डी, इनका भी जो योग होगा वो हमारे पास 180 डिग्री के बराबर आता है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो चक्रीय चतुर्भुज होते हैं उनके सम्मुख कोणों के प्रत्येक युग्म का योग जो होता है वो 180 डिग्री होता है। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि यदि मान लीजिए जो चतुर्भुज है उसके सम्मुख कोणों के एक युग्म का योग 180 डिग्री है, यानी कि उल्टा है, तो वह भी क्या होगा, चक्रीय चतुर्भुज होगा, ठीक है। तो ये जो आपके पास worksheet है यहाँ पर, इसमें आपको दो प्रश्न दिए हुए हैं जो चक्रीय चतुर्भुज पर ही आधारित है, और यहाँ पर इन उदाहरणों के अलावा ये दो प्रश्न हैं जिन्हें हमें यहाँ पर एक एक करके हल करना है। तो चलिए हम सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न एक को देखते हैं। इसमें आकृति में ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है जिसमें ए सी और बी डी जो है वो हमारे पास विकर्ण है। ये देखिए आपके पास ये ए सी ये है, ठीक है, और उसके बाद में आपके पास ये जो बी डी है ये है, ये दोनों क्या है एक दूसरे पर यहाँ पर इस चतुर्भुज के विकर्ण है। यदि कोण डी बी सी बराबर है 55 डिग्री, तो देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ, डी बी सी ये वाला जो कोण है ये 55 डिग्री है, और कोण B A C, B A C आपके पास ये वाला कोण है, ये आपके पास है 45 डिग्री। तो आपको कोण B C D, B C D का मतलब ये वाला कोण जो है वो ज्ञात करना है। तो चलिए अब हम यहाँ पर इस प्रश्न को सॉल्व कर, तो यहाँ पर आप देखिए आपको ये ए बी सी डी चक्रीय चतुर्भुज जो है यहाँ पे मैंने बना दिया है। अब चक्रीय चतुर्भुज है तो इसका मतलब सम्मुख कोणों का योग 180 डिग्री है। तो आप यहाँ पर देखो जो आपके पास कंडीशन गिवन है, ये वाला कोण 55 डिग्री और ये वाला 45 डिग्री, ठीक है। अब हम एक काम करते हैं, यहाँ पर ये सी डी चाप जो है ना, इस चाप की इस की बात करते हैं, ठीक है। अगर ये जो सीडी चाप इसके लिए हम देखें तो ये ना यहाँ पर वृत्त के पर दो कोण बना रहे हैं, एक तो ये ये वाला कोण बना रहा है और एक ये ये वाला कोण बना रहा है। और ये हम जो है पुरानी worksheet में जो पिछले वाली थी उसमें हम पढ़ चुके हैं क्या कि हम एक ही चाप के लिए जब हम कोण देखते हैं जो एक ही वृत्तखंड में बने होते हैं, एक ही वृत्तखंड का मतलब यहाँ पर है कि ये जो वृत्तखंड में एक तो कोण ये वाला बन रहा है हमारे पास कोण डी ए सी और एक कोण बन रहा है यहाँ पे डी बी सी, तो इन दोनों कोणों के मान कैसे होंगे, बराबर होंगे। तो इसका मतलब अब हम यहाँ पे आगे लिखते हैं सी डी चाप के लिए कोण सी बी डी यानी कि डी बी सी या फिर कोण सी ए डी, इन दोनों के मान पचपन डिग्री के हैं। क्यों? क्योंकि ये एक ही वृत्तखंड में कोण बने हुए हैं, ठीक है। तो अब ये कॉन्सेप्ट तो हमारा यहाँ तक क्लियर होता है। इसके बाद अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, ये देखिए मैं इसको यहाँ पे साथ साथ क्लियर करते हुए समझाती हूँ। अब बच्चों आपने ये वाला कोण जो है, ये वाला, ये आपने पचपन डिग्री का निकाल लिया है, ठीक है। तो आप इन दोनों कोणों को जोड़ सकते हो। इन दोनों कोणों को जोड़ोगे तो आपके पास ये कोण मिल जाएगा कोण बी ए डी, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर अगला स्टेप लेते हैं कि जिसमें कोण बी ए डी वो किसके बराबर है, कोण बी ए सी और कोण सी ए डी के बराबर। इसका मान पैंतालीस डिग्री है और इसका पचपन डिग्री, यानी कि सौ डिग्री हो गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला जो पूरा कोण है हमारे पास कितने डिग्री का मिला, सौ डिग्री का। अब चूंकि हमें ज्ञात करना है ये वाला कोण, तो हम ये देख रहे हैं कि ये हमारे पास एक चक्रीय चतुर्भुज है, है ना। और चक्रीय चतुर्भुज में हमारे पास जो सम्मुख कोण होते हैं उनका योग कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, कोण बी ए डी और कोण बी सी डी को जोड़ देते हैं और बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। अब चूंकि हमें कोण बी सी डी चाहिए तो हम बी ए डी को इस तरह भेज देंगे, माइनस में हो जाएगा। तो एक सौ अस्सी डिग्री माइनस कोण बी ए डी, और कोण बी ए डी हमने कितना निकाला है, सौ डिग्री। तो एक सौ अस्सी डिग्री में से सौ डिग्री घटाया तो हमारे पास यहाँ पे आ जाता है अस्सी डिग्री। तो ये हमारे पास पहला प्रश्न यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब पहले प्रश्न के बाद हमारे पास दूसरा प्रश्न है जिसमें पी क्यू आर एस एक चक्रीय चतुर्भुज है, ठीक है। कोण क्यू ये वाला कोण और कोण आर पैंसठ डिग्री है, तो हमें यहाँ पर कोण पी और कोण एस का मान ज्ञात करना है। तो इसको यहाँ पे सॉल्व करने के लिए हम देखते हैं कि पी क्यू आर एस चक्रीय चतुर्भुज है और उसके बाद क्यू और आर जो है वो पैंसठ डिग्री है। पी और एस हमें ज्ञात करना है। अब बच्चों हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर ये जो चतुर्भुज है इसके चारों बिंदु जो है वो वृत्त पर स्थित है, इसका मतलब ये चक्रीय चतुर्भुज है। चक्रीय चतुर्भुज है तो ये जैसे ये वाले कोण, ये दोनों कोण यानी कि कोण पी और ये कोण आर, ये कैसे हैं हमारे पास, सम्मुख कोण है। इसी प्रकार से कोण एस और कोण क्यू भी कैसे हैं, सम्मुख कोण है। और सम्मुख कोणों का योग कितना होता है हमारे पास, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि कोण पी यानी कि पी और पी के सामने वाला कोण आर, इन दोनों का योग है 180 डिग्री। कोण आर का मान आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ पर कोण पी का मान भी ज्ञात कर सकते हैं। कैसे कि यहाँ पर आप लिखेंगे कोण पी बराबर 180 डिग्री माइनस कोण आर, और 180 डिग्री माइनस कोण आर का मान रख दीजिए पैंसठ डिग्री। तो आपके पास कोण पी कितना निकल कर आ जाता है, आपके पास ये आ जाता है 115 डिग्री, ठीक है। अब जैसे आपके पास कोण पी 115 डिग्री आया, वैसे ही हम यहाँ पर देखते हैं कि Q और S भी हमारे पास कैसे हैं, यहाँ पर सम्मुख कोण है, तो इनका योग भी हमारे पास 180 डिग्री होगा। तो कोण S का मान भी इसी प्रकार क्या निकल कर आएगा, 115 डिग्री। तो यहाँ पर आपका जो ये प्रश्न है ये कंप्लीट होता है और आपकी worksheet भी कंप्लीट होती है। आई होप ये आपको समझ में आई हो और अच्छी लगी हो। आपको ये समझ में आई हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you for watching my channel.